नमस्कार फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज का कंप्यूटर का वीडियो। पहला क्वेश्चन है, नई ईमेल आईडी क्रिएट करने के लिए ईमेल सेवा प्रदाता पर जाकर कहाँ क्लिक करेंगे? तो फ्रेंड्स कहाँ पर क्लिक करेंगे? यदि आपकी अब तक ईमेल आईडी नहीं है और आप नई ईमेल आईडी बनाना चाहते हैं तो आपको क्लिक करना पड़ेगा साइन अप पे जाके। और यदि आपने पहले से बना रखी है ईमेल आईडी तो साइन इन पर जाकर क्लिक करेंगे उसको लॉगिन करने के लिए, उस ईमेल आईडी को खोलने के लिए। उसके पासवर्ड और ईमेल आईडी का नाम आपको याद होना चाहिए। तो फ्रेंड्स कंप्यूटर के यदि प्रीवियस पार्ट्स आप क्वेश्चन देखना चाहते हैं तो प्रीवियस पार्ट्स को ज़रूर देखें। इससे पहले के पार्ट प्लेलिस्ट में डाल रखे हैं मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। नेक्स्ट, ईमेल आईडी को ओपन करने के लिए किस ऑप्शन को चुनेंगे? यदि आपने अपनी ईमेल आईडी बना ली है तो जीमेल पर जाकर आप कहाँ ओपन करेंगे? साइन इन पे जाके। साइन इन पे ईमेल आईडी का नाम और उसके पासवर्ड आप भर देंगे, वो ओपन हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ईमेल आईडी से बाहर जाने के लिए किस ऑप्शन को चुनते हैं? ईमेल आईडी को आपको लॉग आउट करना है तो यहाँ पर आपको लॉग आउट का ऑप्शन नहीं मिलेगा, साइन आउट याद रखें। इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। साइन आउट के ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपनी ईमेल आईडी को बंद कर सकते हैं ताकि कोई इसका मिसयूज न कर सके। आए हुए ईमेल कहाँ शो होते हैं? आए हुए ईमेल शो होते हैं फ्रेंड्स इनबॉक्स में। इनबॉक्स एक ऑप्शन मिलेगा आपको अपने जीमेल में, वहाँ पर आपको आए हुए ईमेल शो होते हैं। ईमेल की फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रॉनिक मेल। और इसके आविष्कारक, इसके खोजकर्ता कौन है फ्रेंड्स, इसके ये आपको कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना पड़ेगा। रे टॉमलिंसन है या फिर डगलस इंगलबार्ट है, आपको आगे इस वीडियो में बता दिया जाएगा। भेजने के लिए तैयार किए गए मेल कहाँ सेव होते हैं? यदि फ्रेंड्स आप भेजने के लिए तैयार कर लेते हैं कुछ ईमेल को और उसको आप भेजते नहीं हैं तो वो कहाँ पर ऑटोमेटिकली सेव हो जाएगा? ड्राफ्ट्स में। ड्राफ्ट ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पर आपके सभी इस तरह के ईमेल सेव मिलेंगे। और बाद में यदि आप उसको मॉडिफाई कर सकते हैं तो और भेज भी सकते हैं या फिर डिलीट भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं उसको। नेक्स्ट, भेजे हुए ईमेल किस ऑप्शन में शो होते हैं? तो एक ऑप्शन होता है फ्रेंड्स सेंट बॉक्स, वहाँ पर जो ईमेल आपके द्वारा भेज दिए गए हैं वो वहाँ पर शो होते हैं सेंट बॉक्स में। जिसको ईमेल भेजना होता है उसका ईमेल एड्रेस कहाँ लिखा जाता है? तो फ्रेंड्स आपको जिसको भी ईमेल भेजना है उसका ईमेल एड्रेस आप टू में भर देंगे, बस उस ईमेल एड्रेस के माध्यम से ही आपको मैसेज, उसको मैसेज भेज देंगे आप टू में। और फ्रेंड्स पहले इसका किसकी जगह लेता है ईमेल? पत्र की जगह। पहले जो पत्र भेजे जाते थे उसकी जगह आजकल क्या भेजे जाते हैं? ईमेल। ये ध्यान रखिए फ्रेंड्स।
पहले भी क्वेश्चन इस तरह का पूछा जा चुका है एग्जाम्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेल भेजने के लिए सबसे पहले खाली स्थान पर क्लिक करते हैं। कहाँ पर क्लिक करते हैं? कंपोज पर। और नए जो आप फ़ोन यूज़ कर रहे हैं उनमें यहाँ पर प्लस का निशान होता है, उस वही कंपोज माना जाता है। उस पर क्लिक करते ही आप कंपोज पर चले जाएंगे मेल लिखने के लिए। मेल लिखने के लिए जो मेन मैटर होता है वो कंपोज ही कहलाता है। नेक्स्ट, किस ऑप्शन में ईमेल की विषय वस्तु लिखते हैं? ईमेल, ये पूरा ईमेल किस बारे में है वो आप लिखते हैं कहाँ पर? सब्जेक्ट में। सब्जेक्ट में जो लिखेंगे वो ही अगले को दिखाई देगा। एक ईमेल कई लोगों को एक साथ भेजने के लिए प्रयोग करते हैं, कौन सा ऑप्शन प्रयोग करते हैं? सीसी। सीसी की फुल फॉर्म होती है कार्बन कॉपी। ये अभी आपको मैं दिखाऊंगा ईमेल में, जीमेल में जाके। बीसीसी का पूरा नाम क्या है? Blind carbon copy. BCC होता है एक ही ईमेल को एक साथ कई लोगों को गुप्त रूप से भेजने के लिए इस ऑप्शन का प्रयोग किया जाता है। किस ऑप्शन का? बीसीसी का। और ये दोनों के दोनों ऑप्शन अभी दिखाए जाएंगे आपको। ईमेल के साथ फाइल, फोल्डर, ऑडियो, वीडियो आदि भेजने के लिए प्रयोग करते हैं। किस ऑप्शन ऑप्शन का प्रयोग करते हैं? अटैच फाइल का, अटैच ऑप्शन का। यहाँ पर जाके आप उसके साथ और भी अटैच कर सकते हैं, जो भी वीडियो वगैरह, फोटो वगैरह, फाइल वगैरह, PDF वगैरह जो भी भेजना चाहते हैं वो। तो ये आपको दिखा दे। ये मेरी जीमेल आईडी खुली हुई है, फ्रॉम यानी मेरी तरफ से भेजा जा रहा है, और ये जिसको भेजा जाएगा उसकी जीमेल आईडी लिख देंगे यहाँ। और ये सीसी, ये ऑप्शन खुल के आते हैं यहाँ से। यहाँ आपको सब्जेक्ट यहाँ पर भर सकते हैं, इसकी विषय वस्तु कि किस बारे में है ये ईमेल, यहाँ से आप भर सकते हैं इसको। और यहाँ पर कंपोज, यहाँ पर मेन मैटर लिख सकते हैं किस बारे में है पूरा ये लेटर। और फ्रेंड्स यहाँ से यहाँ से आपको सीसी, कार्बन कॉपी और ब्लाइंड कार्बन कॉपी ये ऑप्शन निकल के आ जाते हैं। यहाँ पर एक इस तरह का निशान होता है, उसको क्लिक करने पर। और यहाँ से आप फाइल अटैच कर सकते हैं, अटैच फाइल ये ऑप्शन निकल के आ जाता है। जो भी PDF वगैरह, वीडियो वगैरह, ऑडियो वगैरह जो आप भेजना चाहते हैं वो यहाँ से भेज सकते हैं आप इस ऑप्शन के द्वारा। और ये वो ऑप्शन है, इस पर क्लिक करते हैं ये भेजा जाएगा ईमेल। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपनी ईमेल आईडी से अपनी ईमेल आईडी पर भेजने पर वह इनबॉक्स में किस नाम से शो होता है? अपनी ईमेल आईडी पर अपनी ईमेल आईडी पर आप मेल भेजते हैं, ईमेल भेजते हैं तो वो किस नाम से सेव हो जाएगा? मी नाम से सेव हो जाएगा। नेक्स्ट, बिना किसी सब्जेक्ट का ईमेल भेजने पर रिसीवर के इनबॉक्स में किस नाम से मेल शो होगा? तो रिसीवर को सबसे ऊपर ऊपर क्या दिखेगा? नो सब्जेक्ट। सबसे पहले सब्जेक्ट ही दिखाई जाएगा जब भी आप ईमेल भेजते हैं अगले को सबसे पहले। तो यदि कोई सब्जेक्ट आपने नहीं दिया है तो नो सब्जेक्ट दिखाई देगा।
तो सब्जेक्ट ज़रूर डालें। बाइनरी डिजिट को संक्षेप में कहते हैं, क्या कहते हैं? बिट। बिट को ऐसे छोटा बी का निशान बिट का होता है, बड़ा बी का बाइट का, बाइट का निशान होता है। कंप्यूटर मेमोरी की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? बिट होती है। इसमें जीरो व एक अंकों का प्रयोग किया जाता है बिट में। मेमोरी में आरक्षित स्थान जहां कॉपी किए या कट किए डाटा को रखा जाता है। तो कौन सा स्थान आरक्षित स्थान होता है जहां पर मेमोरी किए हुए डाटा को रखा जाता है? वो है clipboard, copied to clipboard. जैसे ही फ़ोन वगैरह पे आप टैब वगैरह पे कॉपी करते हो तो ये आपको दिखाता है, ये ऑप्शन लिखा हुआ। कंप्यूटर को ऑफ कर पुनः ऑन करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो चलते हुए कंप्यूटर को पुनः जल्दी से आप ऑन कर रहे हैं ऑफ करके, तो रीबूट इसको बोलते हैं। और बूटिंग वो प्रोसेस होती है तब आप आज बंद करके जा रहे हैं, अगले दिन आप अपने कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो वो प्रोसेस कहलाती है बूटिंग। कंप्यूटर अपने कंपोनेंट्स को, कीबोर्ड वगैरह को, माउस वगैरह को चेक करता है कि सीपीयू वगैरह सभी कुछ सही से जुड़ा हुआ, मॉनिटर वगैरह सही से जुड़ा हुआ है या नहीं है। तो मूवी का नाम आया था फ्रेंड्स, एक मूवी आई थी नई अभी राज फोर, उसका नाम था राज रेबूट। तो इसमें रिबूट का मतलब यही होता है कंप्यूटर से रिलेटेड। रन टाइम क्या होता है? कंप्यूटर में रन टाइम क्या होता है? किसी ऑब्जेक्ट प्रोग्राम को एक बार क्रियान्वित करने में लगा समय। तो फ्रेंड्स जैसे ही किसी ओपन करते हो ऑब्जेक्ट प्रोग्राम को, एम एस वर्ड को आप ओपन कर रहे हो, उसको ओपन होने में जितना जो समय लगता है वो कहलाता है रन टाइम। नेक्स्ट देखते हैं, कंप्यूटर स्क्रीन पर जो कंप्यूटर के चालू करने के बाद दिखाई देती है। कंप्यूटर स्क्रीन जो कंप्यूटर चालू करने के बाद दिखाई देती है उसको बोलते हैं डेस्कटॉप, ध्यान रखें ये। इंटरनेट का उपयोग करके ऑनलाइन वार्तालाप करना क्या कहलाता है? इंटरनेट का उपयोग करते हुए ऑनलाइन वार्तालाप करते हैं वो कहलाता है फ्रेंड्स चैट, चैटिंग इसको बोलते हैं। फेसबुक, व्हाट्सअप, सभी के सभी सोशल मीडिया जो भी प्लेटफॉर्म है सभी के सभी चैटिंग के ही मेनली काम आ रहे हैं। एम एस वर्ड में किसी शब्द को दूसरे शब्द से बदलने के लिए किस कमांड का प्रयोग करते हैं? तो फाइंड एंड रिप्लेस वो कमांड है जिसका प्रयोग एक वर्ड को दूसरे शब्द से बदलने के लिए प्रयोग करते हैं। तो इसके लिए कंट्रोल एफ दबाया जाता है, वहाँ पर वो अक्षर लिखा जाता है जो आपको चेंज करना है, जैसे कि चैट वर्ड को चेंज करना आपको, इसमें कोई मिस्टेक हो गई है तो सभी में सेलेक्ट हो जाता है, उसके बाद उसके सही ऑप्शन भर दिया जाता है कि सही स्पेलिंग इसकी ये रहेगी।
उसके बाद वो चेंज हो जाता है। नेक्स्ट, कंप्यूटर को बूट करने के लिए कौन सी की दबाई जाती है? तो कंप्यूटर को बूट करने के लिए कौन सी की दबाई जाती है? अभी अभी बूटिंग के बारे में चर्चा हो रही थी, कंट्रोल आल्ट प्लस डिलीट, ये कंप्यूटर को बूट करने के लिए दबाई जाती है। किस पीढ़ी के कंप्यूटर्स में वॉल्व लगे होते थे? तो पहली पीढ़ी थी फ्रेंड्स कंप्यूटर्स की जिसमें वॉल्व लगे होते थे। और पहली पीढ़ी के कंप्यूटर्स का मुख्य कंपोनेंट क्या था? वैक्यूम ट्यूब यानी निर्वात ट्यूब। नेक्स्ट, दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर्स का मुख्य भाग क्या था? ट्रांजिस्टर था फ्रेंड्स, दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर्स का। वैक्यूम ट्यूब की जगह किन्होंने ले ली थी? ट्रांजिस्टर्स ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर्स का मुख्य पुर्जा क्या था? माइक्रो प्रोसेसर। माइक्रो प्रोसेसर चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर्स का मुख्य पार्ट था। कौन सा केबल तेज गति से डाटा ट्रांसफ़र करता है? तो इस केबल का नाम है ऑप्टिकल फाइबर केबल। ये तेज गति से डाटा को ट्रांसफ़र करता है। ऑप्टिकल फाइबर के खोजकर्ता कौन है? फाइबर लिखा गया है यहाँ पर, फाइबर है। इसके खोजकर्ता हैं नरेंद्र सिंह कपाने, याद रखें। टीसीपी आईपी, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल या इंटरनेट प्रोटोकॉल, ये इसकी फुल फॉर्म रहती है। ये इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है, याद रखें टीसीपी आईपी। नेक्स्ट, किससे टेक्स्ट को विभिन्न रंगों व आकार के द्वारा आकर्षक बनाया जाता है? किसके द्वारा आप टेक्स्ट को विभिन्न रंगों और आकार के द्वारा अट्रैक्टिव बना सकते हैं? वर्ड आर्ट के द्वारा। नेक्स्ट, सिलिकॉन से बनी एवं जिसके चारों ओर तार निकले होते हैं और बहुत पतली होती है उसे क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, integrated circuit chips. Integrated circuit chips, IC chips इनको कॉमनली बोलते हैं। इसकी फुल फॉर्म होती है इंटीग्रेटेड सर्किट और ये सिलिकॉन की बनी होती हैं, ध्यान रखें। Silicon valley of India Bengaluru शहर को कहा जाता है और दुनिया की सिलिकॉन वैली यूएसए में स्थित है, कैलिफोर्निया में। वहीं पर गूगल वगैरह सभी के हेडक्वार्टर हैं। एप्पल, बड़ी बड़ी जो कंप्यूटर से रिलेटेड कंपनियां हैं। किसी एड्रेस में डॉट इन का क्या आशय है? डॉट इन का क्या मतलब होता है? किसी एड्रेस में के लास्ट में लिखा हुआ हुआ है डॉट इन, तो इसका मतलब है इंडिया से, इसकी फुल फॉर्म होगी इंडिया। और डॉट जी ओ वी का मतलब होता है ये गवर्नमेंट की वेबसाइट है, गवर्नमेंट जी ओ वी का। डॉट कॉम का मतलब है होता है कमर्शियल वेबसाइट्स को डॉट कॉम लिखा होता है लास्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंटरनेट पर किसकी सहायता से एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर पर फाइल को ट्रांसफ़र किया जाता है? तो इंटरनेट पर किसकी सहायता से ये किया जाता है? एफटीपी यानी फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल की सहायता से। नेक्स्ट, कंप्यूटरों के बीच संबंध स्थापित करने के नियमों को क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स कंप्यूटरों के बीच संबंध स्थापित करने के नियमों को कहा जाता है प्रोटोकॉल।
नेक्स्ट, अनचाही ईमेल को क्या कहते हैं, क्या नाम देते हैं? अनसोलिसाइटेड ईमेल को स्पैम बोलते हैं फ्रेंड्स, याद रखें। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका है। सेव किए हुए डॉक्यूमेंट को क्या कहते हैं? सेव किए हुए डॉक्यूमेंट को बोलते हैं फाइल। कंप्यूटर में जो डॉक्यूमेंट हम सेव कर देते हैं उसको फाइल बोलते हैं। एक ऐसा कंप्यूटर जो पोर्टेबल होता है और यात्रा में सुविधाजनक होता है, वो कंप्यूटर कौन सा है फ्रेंड्स? लैपटॉप। सबसे ज़्यादा पॉपुलर है ये laptop. Friends, Rediff, Gmail, Hotmail, ये वो सर्विसेज हैं जो Rediff dot com, Gmail, Hotmail, ये ईमेल ईमेल सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं। और सबसे ज़्यादा पॉपुलर फ़िलहाल जीमेल का हो गया है, याहू भी ईमेल सेवा प्रोवाइड करती है। तो फ्रेंड्स, आपको बताना है कमेंट बॉक्स में लिखकर, ईमेल की फुल फॉर्म आपको बतानी है और सबीर भाटिया ने कौन सी सेवा शुरू की थी, सबीर भाटिया ने कौन सी ईमेल सेवा शुरू की थी, कमेंट्स में जल्दी से लिख दीजिए। और ये पिछले वीडियो के सही जवाब देने वाले हैं संदीप कुमार, हेमराज मीना, शिव भट्ट, अमित पवार, सालू कुमारी। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से वीडियोज़ को लाइक करते रहिए और अपने फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिए। धन्यवाद।